अभी इस वक्त में मौझूद हो अयोध्या में स्रीराम की नगरी में सर्यू नदी के किनारे ऐसे ही मेरे साथ ही रिपोर्टिंग कर रहे थे मैंने देखा भाई साब इनकी दो तारिक को साम को लगबग साथ पजे इनकी बेटी साथ वर्स कि थी यहीं नदी में नहाई उसके बाद बता रहे हैं कि बाहर निगली तभी गायब हो गई थाने पर चक्कर लगा रहे हैं कई हजार रुपए खर्चा कर चुके अभी तक इनकी बेटी का पता नहीं चला कहां है कहां नहीं लेकिन सुत्रों का हवाले से और उन्होंने मुझे बताया कि इस नदी में मगर मच हैं इसे जानने का प्रयास करते हैं आयोध्या की पुलिस इनकी क्या मदद की है यहां की जो यस्पी है नईयर सहाब है जो जानपुर में भी यस्पी रह चुके हैं अब उनसे इनसे बात चीत करूंगा इनकी यहां की पुलिस क्या मदद की आयोध्या की पुलिस हमेशा सु आज 21 तारीक हो गया इतने दिन में प्रसासन आपका क्या मदद किया पांच चार दिन जो है रिस्कू हुआ उसके बाद में हम सब लोग जो है इधर उधर ढूड़े नहीं मिला तवा करके रिपोर्ट दर्ज करवा है जहां-जहां संका थी जहां-जहां गए ढूड़े चार- 263 का मुकदमा दर्ज करा है थाने में दर्ज है लेकिन आप बता रहे हैं आप भाजपा के भी कार करता है बहुत अध्यक्ष है तो जब आपकी नहीं सुनवाई हो रहीत आम जन्माना कैसे हो गया घाए हमारी सुनवाई होई नहीं-ड़े क्या बताए आप उच अध्यारिय यहां आर्तिक तयारी हो रही थी उसी के दर्मियान जो है कपड़ा-पड़ा पहें पहेंने आ रही थी जब थाने बाप जाते हैं इस बारे में पुस्ताच करते हैं तो क्या वहां सक्या कहा जाता है मुकदमा लिख दिये बस दुबारा जो फोटू मांगे फोटू दे दिये चार रोज हुआ पांच रोज अभी तक आप अपने बेटी को ढूंडने के लिए कितना पैसा खर्चा कर चुके हैं कम से कम एक लाख रुपे लाख रुपे रात दिन गाड़ी चल रही है रात दिन आप यहां पंडित जी हैं इनकी साथ वर्ष की बेटी थी यहां नहाने आए थी यह भी घूमने तहलने आये थे पुझा पाट करने आए थे फिलाल जो आयोध्या के सब्सक्राव है उनसे मेरा निवेदन जो यूपी के डिज़ीपी है प्रसांद कुमार जी से मेरा निवे ये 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 ये